Study platform पर आप सभी का स्वागत है। इस वीडियो में डिस्कशन करेंगे जूनियर ऑफिस असिस्टेंट आईटी की कोचिंग का लेक्चर नंबर तेरह, जिसमें हम पढ़ेंगे डाटा कम्युनिकेशन क्या होता है। बहुत महत्वपूर्ण टॉपिक है, डाटा कम्युनिकेशन से भी एक या दो प्रश्न आपको देखने को मिल सकते हैं। आइए सबसे पहले समझ लेते हैं इसकी परिभाषा क्या है। Data communication is defined as exchange of data between two devices by some form of transmission media such as a cable, wire और it can be air और वैक्यूम आल्सो। देखिए इसका मतलब क्या हुआ, अच्छा हम कम्युनिकेशन की बात करें तो हम मैं आपसे कम्युनिकेट कर रहा हूँ, हिंदी में कर रहा हूँ, इंग्लिश में कर रहा हूँ, तो हमारा एक क्या है, एक कम्युनिकेशन लिंक बना हुआ है थ्रू लैंग्वेज। इसी तरह से आज की डेट में हम देखें, हम अपने मोबाइल फ़ोन के साथ भी विभिन्न तरह की एक्टिविटीज़ परफॉर्म करते हैं। तो उसमें देखिए क्या एक्टिविटीज़ रहती है। आ, हमारे पास एक डिवाइस है, ठीक है जी, उसके हमने इंटरनेट के लिए सर्विस यूज़ कर रहे हैं, आप किसी कंपनी की सर्विस आप यूज़ करते होंगे। तो एक कम्युनिकेशन लिंक किस तरह से बनता है, किस तरह से सिग्नल ट्रैवल होते हैं, ये पूरी जानकारी हम इस वीडियो में डिस्कस करने का प्रयास करेंगे। Data communication is the process of transporting in close data from one location to another using and transmit ion media uh, with a network. A communication system consists of here, uh, four basic components. These are very important. पहला कौन सा है? सेंडर, इनकोडर, डिकोडर और रिसीवर। देखिए सेंडर क्या है? सेंडर ह्यूमन होता है, जैसे मैं आपको कुछ मैसेज भेज रहा हूँ। इनकोडर क्या होगा? जिस सर्विस का हम यूज़ कर रहे हैं, उसके बाद क्या होगा, जब आपके पास हो जाएगा तो उससे पहले भी देखिए ना वो डिकोडर होगा उसमें, तो ये प्रोसेस रहती है। सिंपल वर्ड्स में आप इसको इस तरह से भी समझ सकते हैं। हमारे पास एक सेंडर होता है, बीच में क्या होता है, मीडियम होता है, उसके बाद वो रिसीवर आता है। आपसे क्रॉनिकल ऑर्डर्स में कई बार पूछ लिया जाता है कि आपने इसको क्रॉनिकल ऑर्डर्स में करना है, ठीक है, तो आपने इसको इस तरह से रिमेंबर रखना है। तो सेंडर आप समझ गए, यहाँ से सेंडर भेजने वाला है, इनकोडर जो उसका नेक्स्ट प्रोसेस है, डिकोडर उसके बाद नेक्स्ट, रिसीवर, रिसीवर कौन है जो कि लास्ट में इसके पास आपका मैसेज पहुंचता है। Next one is very important, जो है कम्युनिकेशन प्रोटोकॉल। पहले हमने पढ़ा था प्रोटोकॉल क्या होता है, अ सेट ऑफ इंस्ट्रक्शन, ये हमारा कंसेप्ट क्लियर है। यदि पीछे के वीडियो नहीं सुने हैं, पीछे के प्लेलिस्ट में जाइएगा, बारह लेक्चर सुन लीजिएगा, तभी आपको आगे लाभ होने वाला है। Communication protocol, the procedure of data transformation is the form of software is commonly called it protocol. The data transmission software और protocol perform the following function for the efficient and error free transmission of data. देखिए प्रोटोकॉल का काम क्या होता है, यदि हम ऐसे ऑर्डिनरी वे में बात करें, क्या है एक सेट ऑफ इंस्ट्रक्शन जो कि नियमों का संग्रह है, जो बताता है कि आपका डाटा कहाँ जाना है, किस तरह से प्रोसेस होना, जो एक्टिविटीज़ होती है इंटरनली वो प्रोटोकॉल के माध्यम से ही परफॉर्म होती है। डाटा सीक्वेंसिंग है, डाटा राउटिंग है, फ्लो कंट्रोल है, एरर कंट्रोल है, ये सारी चीज़ें किस में कंसीडर की जाती है, सारी की सारी चीज़ें हमारी कम्युनिकेशन प्रोटोकॉल के अंतर्गत कंसीडर की जाती है। डाटा ट्रांसमिशन मॉडल है। Data transmission is the movement of data from one place to another using some form of यहाँ पे एस ओ एम ई कीजिएगा। Some form of representation appropriate to the transmission medium with the network data transmission of two types. Internal data transmission है और सेकंड कौन सा है, एक्सटर्नल डाटा ट्रांसमिशन है। देखिए इंटरनल में हम क्या कंसीडर करते हैं, आप इसको पढ़िएगा। Data transmission refer to the transfer of data within a computer between its different operation like CPU की जो जो इंटरनल एक्टिविटीज है, आप यहाँ से इनपुटिंग करते हैं, सीपीयू में जाता है, प्रोसेस्ड होता है, डाटा आपका सेव होता है, ये सारी की सारी एक्टिविटीज किस तरह की है, इंटरनल डाटा ट्रांजिशन की ट्रांसमिशन की एक्टिविटीज़ है। दूसरी कौन सी होती है हमारे पास, दूसरी है एक्सटर्नल डाटा ट्रांसमिशन, जिसमें हम क्या करते हैं, refers to data on data to either uh, either uh, local peripheral equipment like printers etcetera. जो डाटा आपका बाहर निकल जाता है, आपकी स्क्रीन पे है या आप उसको हार्ड कॉपी की फॉर्म में लेते हैं, उसे क्या कहेंगे, एक्सटर्नल ट्रांसमिशन ऑफ डाटा कहेंगे। There are three ways for transmitting data from one point to another. तो तीन से कौन कौन से है, सिंप्लेक्स है, हाफ डुप्लेक्स है और फुल डुप्लेक्स है। देखिए यहाँ से भी आपको प्रश्न आ सकता है, यदि आप ज़्यादा डीप नहीं पढ़ना चाहते हैं तो कम से कम इन पॉइंट्स को आप लोग याद कर लीजिएगा। डीप पढ़ना चाहते हैं तो यहाँ पे बुक में आपको पूरा की पूरी चीज़ें मिल जाएगी। नेक्स्ट वन है मॉडम। मॉडम के बारे में हमने पहले भी पढ़ा था कि मॉडम का काम क्या होता है, जो एनालॉग सिग्नल आता है उसे डिजिटल में कन्वर्ट करना है और जो डिजिटल सिग्नल होता है उसे किस में कन्वर्ट करना है, एनालॉग में कन्वर्ट करने का काम कौन करता है, मॉडम करता है। ठीक है जी, तो कम्युनिकेशन में इसका भी इस्तेमाल होता है। दो तरह का रहता है, इंटरनल और एक्सटर्नल। इंटरनल हुआ है जो कि इनबिल्ट आपके सिस्टम में लगा हुआ, एक्सटर्नल जो जिसको आप बाहर से लगाते हैं। एक्सटर्नल में भी आपके पास आज की डेट में वायर वाले हैं और वायरलेस मॉडम भी आ चुके हैं। बेसिकली मॉडम का इस्तेमाल क्या होता है, इंटरनेट को एक्सेस करने के लिए we can use the modem. Next one is bridges. This is very important, ये आपको याद रखना है। Network device that connects two networks following same set of protocol cell is known as bridges. Bridges can be used to connect a small number individual network to make them work. Clear जी, आपको परिभाषा बहुत ही सिंपल शब्दों में लिखी गई है। और देखिए कंप्यूटर को थोड़ा सा इंग्लिश में पढ़िएगा, थोड़ा सा आपका टाइम ज़्यादा लग जाएगा, लेकिन अच्छे से समझ जाएगा। हिंदी में आई थिंक जो जहाँ तक का हमारा अनुभव है आपके लिए टेढ़ी खीर साबित हो सकती है, क्योंकि आपको बहुत ही ह्यूज कंपटीशन से लड़ना है। करीब दो लाख के आसपास अभ्यर्थी इस परीक्षा में अपनी अपीयरेंस देंगे, उसमें से सत्रह सौ छप्पन ही इस सेक्टर में आएंगे। तो अच्छे से पढ़िएगा, मन लगा के पढ़िए। गेटवेज, गेटवेज क्या होता है? A gateways connected to different types of network. दो विभिन्न तरह के नेटवर्क को आपस में जोड़ने के लिए हम किसका इस्तेमाल करते हैं? गेटवेज का इस्तेमाल करते हैं, इतना याद रखिएगा।
Next one is routers. Routers क्या है? Routers are used for every large network. बड़े नेटवर्क के लिए किसका इस्तेमाल किया जाता है? राउटर्स का इस्तेमाल किया जाता है। कुछ और भी यहाँ पे बेसिक टर्म्स बताई गई है, है तो टर्म्स बेसिक, लेकिन यहाँ से कोई ना कोई प्रश्न आपको देख, देखने को मिल सकता है। डिजिटल एंड एनालॉगी ट्रांसमिशन, ठीक है जी, तो इसको भी आप सेल्फ स्टडी कर लीजिएगा, कुछ ज़्यादा इसमें नहीं है, लेकिन आपने यहाँ से एक चीज़ का ध्यान रखना है, जो ये आपका वायर पेयर्स है, कॉक्सियल केबल्स है, माइक्रोवेव वेव्स है या कम्युनिकेशन सैटेलाइट है, यहाँ से प्रश्न बन सकता है, इसको आप थोड़ा सेल्फ स्टडी कर लीजिएगा। कंप्यूटर नेटवर्क एंड कम्युनिकेशन है, ठीक है जी, इसको पढ़ लेते हैं। The field of networking and communication includes the analysis, design, implementation and use of local wide area and mobile networks that link computers together. The internet itself is a network that makes it feasible for nearly all computers in the world to communicate. देखिए कंप्यूटर नेटवर्क की दुनिया जब से ये धरातल पे उतरी है उसके बाद देखिए मानव जीवन में कितना परिवर्तित हो गया है। कॉमनली हम सुनते हैं कि तीन तरह का नेटवर्क होता है, लैन, मैन और बैन। आपने भी पढ़ा होगा, आगे नेटवर्क का चैप्टर आएगा तो और भी अच्छे से उसके ऊपर अध्ययन करेंगे। एंड कम्युनिकेशन, जब से दोनों चीज़ें आपस में जुड़ गई, मतलब नेटवर्क के साथ में जो कम्युनिकेशन जुड़ गया, इसके बाद देखिए हमारी लाइफ ही चेंज हो गई है। अब आप ऑनलाइन हमारे पास हमारे यूट्यूब चैनल पे पढ़ रहे हैं और भी दुनिया भर की कनेक्टिविटीज आपस में बनी हुई है। किस तरह से बनी है? कंप्यूटर नेटवर्क थ्रू कम्युनिकेशन के माध्यम से बनी हुई है। कुछ इंपॉर्टेंट एमसीक्यू यहाँ पे डिस्कस कर लेते हैं। How many layers are in the TCP IP model? तो इसमें चार फोर लेयर्स रहती है। How many layers are in a ISO या OSI model? Four layer, five layer, seven layer या एट लेयर। तो यहाँ पे कितनी लेयर्स होती है? एट, सेवन लेयर्स रहती है। In simplex communication data reservation is simple, data transmission is more way is one way, या फिर data can be transmitted on the both direction. तो इस प्रश्न का सही उत्तर होगा, यदि आपसे पूछ लिया जाए कि सिंप्लेक्स कम्युनिकेशन में क्या होता है तो आप इसका उत्तर करेंगे data transmission is one way. In half duplex data communication, इसमें क्या होता है? Data reservation is simple, data transmission is one way, data can be transmitted on the both directions, या फिर नन ऑफ दीज। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है data can be transmitted on the both direction. ठीक है जी, हाफ डुप्लेक्स में क्या होता है? Data can be transmitted on the both direction. Next one is a device operating at a physical layer is known as. तो इसे क्या कहा जाता है? ब्रिज, राउटर, रिपीटर या ऑल ऑफ दिस। तो इस प्रश्न का सही उत्तर होगा रिपीटर। पुनः मैं इसको रिपीट कर रहा हूँ, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। और device operating at the physically layer is known as repeaters. Next one is Encryption and decryption are the function of session layer, network layer, transport layer या फिर प्रेजेंटेशन लेयर। तो किसके अंतर्गत आता है जी? Option number D presentation layer के अंतर्गत आता है। In OSI network architecture the routing is performed by data link layer या नेटवर्क लेयर, सेशन लेयर या फिर ट्रांसपोर्ट लेयर। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है data link layer. In OSI network architecture the routing is performed by data link layer. WiFi uses radio waves, microwaves या फिर ऑप्टिक फाइबर्स या साउंड वेव्स। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है radio waves. Dash is the transmission of data between two or more computer over communication links. तो इसे क्या कहा जाएगा? डाटा कम्युनिकेशन, डाटा नेटवर्किंग या नेटवर्किंग या फिर कम्युनिकेशन। तो इसे कहा जाता है data communication is the right answer. A device that connects to a network without the use of cable is said to be. देखिए ऐसा नेटवर्क जिसमें हम किसी भी केबल का इस्तेमाल नहीं करते उसे क्या कहेंगे? ओपन सोर्स, केबल, डिस्ट्रीब्यूटेड या वायरलेस। तो इस प्रश्न का सही उत्तर होगा wireless. Which of the following represents the fastest data transmission speed? GPS या फिर के बी पी एस या फिर जी बी पी एस या फिर एम बी पी एस। तो इसे कहा जाता है G B P S. Next one is how many bits are there in the Ethernet addresses? 2 bit, 8 bits या 16 बिट्स या फिर 48 bits. The right answer is here 48 bits. Next one is, अगला प्रश्न है which layer change bits into electromagnetic signals. कौन सी लेयर्स को कन्वर्ट करती है? फिजिकल, डाटा लिंक, ट्रांसपोर्ट या सेशन या फिर physical. The right answer is here physical. ठीक है जी। Which type of network would use phone lines. देखिए फोन लाइन के साथ में कौन सा नेटवर्क काम करता है? तो इस प्रश्न का सही उत्तर होगा वैन। ईथरनेट यूजेस, ईथरनेट में क्या यूज होता है? मैश टोपोलॉजी है, रिंग टोपोलॉजी है, स्टार टोपोलॉजी या फिर bus topology. The right answer is here bus topology. Parity bits are used for which of the following purposes. ठीक है, तो इसका प्रश्न का सही उत्तर होगा टू डिटेक्ट एरर्स। ठीक है, टू डिटेक्ट एरर्स के लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है। In a ring topology the computer is position of the dash can transmit data. Data, packet, access method या फिर टोकन। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है token is the right answer here. ठीक है जी।
ठीक है स्टूडेंट्स, बाकी एमसीक्यू आप खुद कर लीजिएगा, ज़्यादा समय हम आपका नहीं लेंगे, लेकिन ये है बहुत महत्वपूर्ण। और अगले इसमें हम पढ़ेंगे कंप्यूटर नेटवर्क्स के बारे में, जिसके बिना शायद कंप्यूटर संपन्न ही नहीं हो सकता। यदि हम आज के डेट में बात करें कंप्यूटर नेटवर्क्स कितना इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। और आपको यहाँ पे बता दें, आप इस वेबसाइट पे जाइए Elite Study co dot in पे, ये जी आई टी के इस वेबसाइट पे जाके आपको जी आई टी की बुक पे जाना है। उस बुक के नीचे आपको डिस्क्रिप्शन मिलेगी, उसे, उसे आप अच्छे से एक्सप्लोर कर लीजिएगा, क्योंकि उसकी एक, एक नवीनतम सिलेबस प्रणाली के आधार पर किताब बनाई गई है, जिसमें आपको 60 चैप्टर्स मिलते हैं और साथ में ही आपको यहाँ पे उपलब्ध करवाया जाता है 656 पेजेस की किताब है। ठीक है जी, 656 पेजेस की एक किताब है जो कि कंप्लीट पैकेज है आपको जी आई टी की परीक्षा को क्वालिफाई करने के लिए। यदि आप अध्ययन करना चाहते हैं तो आप उसके लिए Elite Study dot co dot in website को विजिट कीजिएगा, यहाँ पे अध्ययन सामग्री उपलब्ध करवाई जाती है। और आप गूगल प्ले स्टोर पर जाइएगा, वहाँ पे जाके आपको टाइप करना है इलाइट Study. यदि आप इलाइट Study वहाँ पे टाइप करते हैं तो उसके बाद आपको हमारा एजुकेशनल ऐप इंस्टॉल करना है। बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी उस एप्लीकेशन पर नियमित रूप से हमारी टीम अपलोड कर रही है। बने रहिए आप इस प्लेटफॉर्म के साथ में, निश्चित तौर पर आपको लाभ होगा। Thank you very much, keep watching Elite Study YouTube channel.